जय हिंद साथियों, मैं डॉक्टर संग्राम पाटील, मैं इंग्लैंड से बात कर रहा हूँ। साथियों, मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल अब बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। लगभग हर एक हाथ में कम से कम एक मोबाइल का हैंडसेट तो आ ही गया है। तो इसी सिलसिले में अब एक स्टडी पब्लिश हुई है रिसेंटली। ये मेडिकल स्टडी है, चाइना से है। चाइना के जो शंघाई के तीन मेन हॉस्पिटल्स है, वहाँ पर इमरजेंसी डिपार्टमेंट में जो एक्सीडेंट से लोग आते हैं उनका एक सर्वे किया गया था, गया था पिछले साल। इस सर्वे में 642 लोगों को सवाल पूछा गया था। इनकी उम्र थी 16 से 35 साल। तो इन लोगों को सवाल पूछा गया कि भाई आपका एक्सीडेंट हो गया, अब आप हॉस्पिटल में आ गए हो, आपने एक्सीडेंट के पहले मोबाइल यूज़ किया था क्या? और ये लोग जो थे ये पैदल चल रहे थे या कोई साइकिल पर थे या इलेक्ट्रिक बाइक पर थे। इन लोगों के सवाल पूछे जाने पर जो आंसर दिए गए वो बहुत इंटरेस्टिंग है साथियों। तो इनमें से 50 परसेंट लोग ऐसे थे जिन्होंने एक्सीडेंट के एक मिनट पहले, एक्सीडेंट और मोबाइल यूज़ करने के बीच में सिर्फ एक मिनट का फासला है, तो एक मिनट के अंदर अंदर इनमें से 50 परसेंट लोगों ने मोबाइल का इस्तेमाल किया था। तो आइदर उन्होंने मोबाइल का बात करने के लिए या टेक्स्ट करने के लिए या कुछ तो पढ़ने के लिए, रीडिंग करने के लिए मोबाइल का इस्तेमाल किया था। तो ये हमें बताता है कि कितने ज़्यादा एक्सीडेंट्स ये मोबाइल से रिलेटेड होते हैं। तो ये सिर्फ चाइना की बात नहीं है, यूके में 2017 में एक सर्वे पब्लिश किया था और उन्होंने बताया था इस सर्वे में कि मोबाइल फ़ोन की वजह से डायरेक्ट 33 लोगों की, 33 लोगों की जान रास्ते पर गई है। 90 लोग ऐसे हैं जिनको सीरियस इंजरी हो गई, सिर में मार लग गई या उनकी हड्डियां टूट गई या वो चल उठ नहीं सकते हैं, ऐसे सीरियस इंजरीज हो गए। और 308 लोगों को डायरेक्टली मोबाइल की वजह से इंजरी हुई थी। मिडल ईस्ट में सऊदी अरेबिया में भी ऐसा ही सर्वे सामने आया था और उन्होंने 2016 ये और 2018 के बीच में वहाँ की जो रियाद उनकी कैपिटल है, वहाँ के हॉस्पिटल में जो लोग एक्सीडेंट से आए थे, 318 लोगों को ये सवाल पूछा था और जो मोबाइल रिलेटेड इंजरीज थी, मोबाइल रिलेटेड एक्सीडेंट थे, और उनकी तुलना उन्होंने जो सऊदी अरेबिया में रास्ते पर जो लोग वाहन का इस्तेमाल करते हैं, कार चलाते हैं, ट्रक चलाते हैं, उनसे कंपैरिजन किया था। और उनके स्टडी से अनुमान ये निकला था कि मोबाइल फ़ोन की वजह से जो इंजरी होती है, जो जख्म आती है, जो हैंडीकैप होते हैं लोग, वो 44 परसेंट ज़्यादा सीवियर होता है जो लोग मोबाइल नहीं यूज़ करते हैं उनकी तुलना में। तो ये भी हमें दर्शाता है कि मोबाइल से एक्सीडेंट तो होते ही है, लेकिन जो इंजरी होती है वो ज़्यादा सीवियर होती है मोबाइल फ़ोन में अगर आपका इस्तेमाल करते समय एक्सीडेंट हो गया तो।
और इसमें और बात सामने आई थी कि जो फ़ोन इस्तेमाल करते समय एक्सीडेंट होते हैं, उसमें पुरुषों की संख्या महिला के कंपैरिजन में, महिलाओं के कंपैरिजन में ज़्यादा है और उसमें नौजवानों की संख्या ज़्यादा है। उसमें उम्र तेरह से उनतीस साल के जो लोग हैं, उनकी ज़्यादा मात्रा में एक्सीडेंट्स होते हैं, टेक्स्ट करते समय, बात करते समय या मोबाइल में देखते समय। और एक स्टडी अमेरिका से सामने आया है, जो पिछले साल पब्लिश हुआ था journal of American Medical Association की एक ईएनटी की जर्नल होती है, ईएनटी सर्जरी की। उसमें उन्होंने 10 साल का सर्वे दिया है 1998 से 2017 तक का। सॉरी 10 नहीं, ये ज़्यादा हो गए 20 साल का। 20 साल के सर्वे में उन्होंने बताया है कि मोबाइल फ़ोन के इस्तेमाल की वजह से 20 साल में हेड और नेक की जो इंजुरी होती है, serious injury road traffic accident में, इसका जो प्रोपोर्शन है ये बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। तो साथियों, ये हमें ये दर्शाता है कि हम जब रास्ते पर चलते हैं, साइकिल चलाते हैं, बाइक चलाते हैं, मोटर बाइक चलाते हैं या कोई भी व्हीकल चलाते हैं, कार हो, टैक्सी हो, ऑटो हो, तो इसके दौरान हमें मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। और अगर कोई मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल करना चाहता है तो आप साइड में पार्क करिए और फिर मोबाइल यूज़ करके फिर आगे बढ़िए। तो साथियों, मैं आशा करता हूँ कि इससे आप अच्छा लेसन ले और ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, क्योंकि हमारे देश में भी ये बहुत बड़ी समस्या है। ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में फैले तो हम लोग मोबाइल से रिलेटेड जो रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट्स है, जो इंजरीज है, इससे लोगों को अगवा कर सकते हैं। Thank you साथियों, जय हिंद।